नमस्कार दोस्तों, पैटर्न की वीडियो सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे अपना नाइन्थ पैटर्न, जो हमारा लास्ट पैटर्न है अपने फर्स्ट मॉड्यूल का। वैसे मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कि हम इन वीडियो सीरीज में इस सारे पैटर्न्स को कवर करने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम इनके अलावा भी किसी पैटर्न पर वीडियो बनाएं तो आप हमें comment box में ज़रूर बताएं। तो चलो अपने आज वाले पैटर्न का लॉजिक देखते हैं, फिर उसका कोड देखेंगे C, Java और Python तीनों लैंग्वेजेस में। मेरा नाम है आंचल और आप देख रहे हैं the Infytq Coders. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो अभी हम देख रहे थे अपना फर्स्ट मॉड्यूल जिसमें हम सारे patterns कवर कर चुके हैं और आज हम अपना last pattern that means pattern nine को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि एनालिसिस की। सबसे पहले हमें अपने पैटर्न को एनालाइज करना होता है। हम देख सकते हैं कि यहाँ पे पहले तो वर्टिकल फैशन में सेम है और मुझे पता है कि जब वर्टिकल फैशन में सेम होता है तो हमें जे प्रिंट कराना है, ये आप देख ही सकते हैं, हम हर वीडियो में करते आए हैं। ओके, नेक्स्ट काम, हमें प्रिंट क्या कराना है, हमें A B C D print कराने हैं। क्योंकि हमें A B C D print कराने हैं तो हमें वो लूप में लेना पड़ेगा। अब सोचने की बात है आई लूप में लेंगे या जे वाले लूप में लेंगे, क्योंकि मेरे को वर्टिकल फैशन में जे प्रिंट कराना होता था तो जे का लूप चलेगा मेरा ई से लेकर ए तक। ई से लेकर ए तक डाउन टू लूप के चलाया because मुझे दिख रहा है कि पहले ई है, फिर डी है, फिर C है, फिर बी है, फिर ए है। ए टू ई चलता तो हम अप टू लूप लगा लेते। तो चलो देखते हैं इसका लॉजिक। जब मेरे पास रो वन थी, मतलब जब मेरे I equals to one था, मुझे जे को प्रिंट कराना था ई से लेकर ए तक, तो E D C B A हम प्रिंट करा चुके हैं और हमें नेक्स्ट लाइन पर चले गए। आउटर लूप क्या है हमारे पास आई, इनर लूप है हमारे पास जे। नेक्स्ट है हमारे पास रो टू। जैसे ही हम रो टू पर आए, मतलब हमारे जब आई की वैल्यू टू हो चुकी थी तो हमने जे को फिर से प्रिंट कराना था ई से लेकर ए तक, तो हमने फिर से ही प्रिंट कराया, लाइन चेंज कर दी। सिमिलरली हमने I three के लिए काम करा, आई फोर के लिए काम करा और I equals to five के लिए काम करा, because हर बार हमें एक ही चीज प्रिंट करानी थी। कई बार बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं कि हमने अब आई को क्यों नहीं चलाया। जैसे मैं आपको हर बार बताती आ रही हूँ, होता क्या है कि हमें जे से प्रिंट कराना है। आई का काम है कि बस उसको पांच बार चलना है, चाहे वो फिर टेन से फोर्टीन चले, हंड्रेड से वन हंड्रेड एंड फोर तक चले, that doesn't matter. हमें ये बस काम बता रहा है कि आपको पांच बार चलना है, कैसे चलना है और क्या प्रिंट कराना है वो हमारा बता रहा है जे लूप। तो आप यहाँ पर चाहे डाउन टू लूप भी लगा तो that will not matter. तो आई मेरा कहाँ से कहाँ तक चल रहा था, वन से लेकर फाइव तक। जे लूप मेरा चल रहा था ई से लेकर ए तक, because ये करेक्टर से मैंने आपको बताया था कि इनको सिंगल कोट्स के अंदर रखना है। और सिंपली हम अपने जे को प्रिंट कराते रहे और हमें पता है कि जो हमारा इनर लूप होता है उसके बाहर हमें लाइन को चेंज करना होता है, अदरवाइज हर बार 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 चेंज होता रहेगा। अगर नहीं करा तो एक ही लाइन में सारे आ जाते हैं।
सिंपली अपना जे हम प्रिंट करा चुके हैं। फिर हमारे पास अगर इसी का ही Python कोड देखें तो हमें पता है लोअर बाउंड से अपर बाउंड प्लस वन तक चलते थे और हमने प्रिंट क्या कराना था ई से लेकर ए। ई की एस्काई वैल्यू होती है 69, ए की एस्काई वैल्यू होती है 65, एक कम तक लिखना था because down to loop है। और simply C H R of J उसको प्रिंट कराया तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग एक करेक्टर को प्रिंट हो जाएगा। एंड की डिफॉल्ट वैल्यू बैकस्लैश एन होती है, उसको हमें नेक्स्ट लाइन में नहीं लेके जाना इसलिए हमने उसको ब्लैंक कर दिया और बाद में हम सिंपली अपना प्रिंट कराकर नेक्स्ट लाइन में आ गए। तो जिस जिस स्टूडेंट ने Python कर रखे है उसको तो इसके इंडेंटेशन से क्लियर हो गया होगा कि हम किस तरह से लूप को यूज कर रहे हैं। बात आती है C कोड की। C में हमें बताया कि दो तरह से काम कर सकते हो, या तो उनकी एस्काई वैल्यूज चलाओ लूप में और यहाँ पर परसेंट C की उसके कॉरेस्पॉन्डिंग का कैरेक्टर वो प्रिंट कर दे। सेकंड क्या है, डायरेक्टली यहाँ पे कैर जे लो और इस कैरेक्टर को ई से लेकर ए तक चला दो, उसको बस सिंगल कोट्स के अंदर रखना। Java में भी हम सेम इसी तरह से ही काम करते हैं, 69 से 65 चला। बस आपको ध्यान रखना है यहाँ पे C H R की जगह C H A R होता है और हमने यहाँ पे सिर्फ प्रिंट लिखा है because हमें उसी लाइन में काम करना है और यहाँ पर प्रिंट एल एन because हमें लाइन को चेंज करना है। So this was all about first module जिसमें हमने 9 patterns कवर कर लिए हैं। अब थोड़ा सा लेवल अप करेंगे, अब हम करने वाले हैं अपना नेक्स्ट मॉड्यूल अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से।
I hope आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट या सजेशन है तो आप comment box में ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। And please subscribe my channel and press the bell icons for latest updates. शुक्रिया, धन्यवाद, thank you.